खुप हेलो फाला क्योशन है वाट इज एन ओल्ट इंडिकेटर नेम टुव एफेक्ट ओन अडिन गाइड़ियों हाडुचाइड सॉल्यूशन फॉल्ट फैली वह बताना है कोई दो अल्ट इंडिकेटर का नाम लिखना है और सोडियम हाड्र ऑकसाइड जब उसमें तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि all factory indicator क्या होता है टिक है all factory indicator क्या होता है तो हम लोग को यह समझना है कि वैसा indicator जिसका smell चेंज हो जाए ठीक है इंडिकेटर का क्या होता है लेकिन अगर इसमें चेंज हो जाता है तो उसको हम लोग और इंडिकेटर बोलते हैं तो हम लोग लिख सकते हैं कि दोज कि सबस्टेंस कि उज इसमेल चेंज और एडिंग और बेसिक सॉल्जूशन इस कॉल्ड और फैक्ट्री इंडिकेटर अगर उसका क्या होता है कि एसी यह बेसिक सॉल्जूशन को एड़ करने पर अगर इसमेल चेंज हो जाए तो उसको हम लोग बोलते हैं नेम टू ओल्फैक्ट्री इंडिकेटर इंडिकेटर का नाम लिखना है तो सबसे पहले नाम आता है वनिला का ठीक है और दूसरा नाम आता है ओनिय कर सकते हैं तो बोला गया है what is the effect on adding sodium hydroxide solution on this olfactory इंडिकेटर sodium hydroxide का formula क्या होता है sodium hydroxide होता है इसको वाटर में डालेंगे तो क्या होगा एन प्लस ओएच माइन देगा ओएच माइन कौन देता है पेस देता है तो मतलब कि sodium hydroxide कैसा चीज है बेसिक है तो अगर sodium hydroxide को इसमें डा basic solution डाला जाता है तो दा इसमेल और ओल फैक्ट्री इंडिकेटर अ गेंनाट वी डिलक्ति गरनोट बीड़ुक्तेटेप्ति इन बेसिक अ solution दो को यहां पर अगर vanilla है या onion है उसको अगर basic solution में जा लगा है तो उसमें जो smell होता है उसका जो पहले से smell present है जैसे onion में या वनीला में characteristic जो smell होता है वो smell को आप नहीं पर पर वो उसका smell जो ऑपको होता है खत्म हो जाता है basic solution मैं डालने पर ठीक है तो यहीं उस changes आएगा I hope you question आपको समझ में आया होगा that's all thank you